Hello friends, movie lovers channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो इटालियन neorealism सिनेमा के बारे में है। ये सिनेमा क्या है और कब शुरू हुआ था और कब तक चला और इसका असर क्या हुआ वर्ल्ड सिनेमा और उसके आने वाले डायरेक्टर्स पर। दोस्तों, सेकंड वर्ल्ड वॉर लड़ी गई थी दो पावर्स के बीच, एलाइड पावर्स और एक्सिस पावर्स। एक्सिस पावर्स में थे तीन देश, जर्मनी, इटली और जापान, और एलाइड पावर्स में यूनाइटेड किंगडम, यूनाइटेड स्टेट्स और सोवियत यूनियन। आखिर में एक्सिस पावर्स हार गया था। सेकेंड वर्ल्ड वॉर शुरू हुई थी 1939 में और इसका एंड हुआ था साल 1945 में। इटली का तानाशाह बेनिटो मुसोलिनी की सरकार गिर चुकी थी और उसके बाद इटालियन neorealism सिनेमा की शुरुआत हुई। एक नई तरह की फिल्म से बनना स्टार्ट हुई इटली में। इटली बुरी तरह बर्बाद हो चुका था वर्ल्ड वॉर में और स्टूडियोज़ भी बर्बाद हो चुके थे। वर्ल्ड वॉर के बाद इटली के लोगों की लाइफ एकदम बदल चुकी थी। गरीबी, बदहाली, भूखमरी और बेरोज़गारी, इन सिचुएशन से गुजरना पड़ता था डेली इटली के आम लोगों को। ये इटालियन neorealism सिनेमा एक national film movement था जो गरीबों और मेहनत मजदूरी करने वाले लोगों की कहानियाँ बताता था। ज़्यादातर जो फिल्म थी वो रियल लोकेशन पर शूट होती थी और इसमें नॉन प्रोफेशनल एक्टर्स भी एक्टिंग करते थे। इटालियन neorealism को गोल्डन एज ऑफ सिनेमा भी बोलते हैं इटली की। इसका दौर चला था 1943 से लेकर 1952 तक। अब बात करते हैं इसके इम्पैक्ट की। इटालियन neorealism जो सिनेमा है उसका बहुत ज़बरदस्त इम्पैक्ट रहा है वर्ल्ड में। फ्रेंच न्यू वेव सिनेमा की शुरुआत हुई कुछ सालों के बाद। Polish cinema, Indian parallel cinema movement जिसे समानांतर सिनेमा भी बोलते हैं, वो भी इटालियन neorealism सिनेमा से प्रेरित रहा है। दुनिया के महान फिल्म मेकर्स में से एक सत्यजीत रे, वो भी इस सिनेमा से प्रेरित थे। आज का ईरानियन न्यू वेव सिनेमा भी इटालियन neorealism सिनेमा से प्रेरित है। अब बात करते हैं उस फिल्म के जिसने इटालियन neorealism को पहचान दिलाई। उस फिल्म का नाम था द बाइसिकल थीफ। दोस्तों, डायरेक्टर विटोरियो डिसिका की जो फिल्म है वो अब तक की ग्रेटेस्ट neorealism फिल्म मानी जाती है। इसमें एक गरीब पिता की कहानी दिखाई गई है जो कि वर्ल्ड वॉर के बाद रोम में अपनी साइकिल जो कि चोरी हो गई उसे ढूंढ रहा है। इसके बिना उसकी नौकरी चली जाएगी और वो अपने घर का पालन पोषण नहीं कर पाएगा। तो उसी की स्ट्रगल को दिखाया गया है इस फिल्म में। अब दोस्तों, कुछ इटालियन नियोरियलिस्ट जो डायरेक्टर्स थे उस दौर के, उनके कुछ फिल्म्स और उनके बारे में थोड़ा बात करते हैं। ला टेरा ट्रेमा जो कि रिलीज़ हुई थी 1948 में, इसे डायरेक्ट किया था लुचिनो विस्कॉन्टी ने। अब बात करते हैं वॉर ट्रिलॉजी की। दोस्तों, तीन फिल्म हैं जो कि वॉर ट्रिलॉजी कही जाती हैं, जैसे रोम ओपन सिटी, पाइजान और जर्मनी ईयर जीरो। ये तीनों great Italian neorealist director Roberto Rossellini ने डायरेक्ट की थी। बाइसिकल थीव्स 1948 विटोरियो डिसिका, अम्बर्टो डी विटोरियो डिसिका, द रूफ विटोरियो डिसिका और बिटर राइस जो कि रिलीज हुई थी 1949 में और इसे डायरेक्ट किया था गिसेपो डी सेंटिस ने। इटालियन neorealism बहुत बड़ा विषय है, बट काफ़ी चीज़ें हैं जो मेन मेन कवर कर ली गई हैं आज की वीडियो में। दोस्तों, मार्टिन स्कॉर्सेसी ने 1999 में एक डॉक्यूमेंट्री बनाई थी जिसका नाम था माय वॉयज टू इटली, जो इटालियन सिनेमा के बारे में बात करती है।
Italian neorealism cinema को डिटेल में समझाया गया इस फिल्म में और काफ़ी सारे मूवीज़ पर बात की गई है। तो दोस्तों ये सब था Italian neorealism सिनेमा के बारे में। उम्मीद करता हूँ आपको काफ़ी कुछ पता चला होगा। तो दोस्तों जब भी हम बात करते हैं art cinema, art movies, art house films, तो आप कनेक्ट कर सकते हैं कि ये सब Italian neorealism सिनेमा से ही निकली हैं। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, शेयर, comment कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching, bye bye, be happy and take care.